अजयगढ़ क्षेत्र में एक दबंग रेत माफिया शासन प्रशासन को चैलेंज देकर अजयगढ़ की केन नदी से अवैध रेत खनन कर फर्जी टोकन के माध्यम से खुलेआम रेत बेच रहा है और शासन के राजस्व की चोरी कर रहा है। अजयगढ़ क्षेत्र की आम जनता को प्रधानमंत्री आवास, मुख्यमंत्री आवास व निजी कार्यों के लिए रेत उपलब्ध नहीं हो रही। लोगों को मजबूरी बस महँगी रेत लेनी पड़ रही है। वहीं दबंग रेत माफिया खुलेआम अजयगढ़ क्षेत्र में अपना खुद का सिक्का चलाकर क्षेत्र की खनिज संपदा को बेचकर शासन को करोड़ों रुपए का चूना लगा रहा है। रेत माफियाओं की दबंगई ऐसी, ना कोई ठेका, ना कोई एग्रीमेंट, ना कोई फिट पास, फिर भी एक कागज के टुकड़े में रेत की चोरी खुलेआम की जा रही है। रेत माफिया के फर्जीवाड़े की शिकायत लेकर अजयगढ़ क्षेत्र की आम जनता राज्यपाल के नाम ज्ञापन लेकर तहसीलदार अजयगढ़ के पास पहुँची एवं रेत का अवैध उत्खनन बंद करने व फर्जी टोकन के माध्यम से रेत की चोरी करने वाले खनन माफियाओं पर कार्रवाई करने की मांग की। सवाल इस बात का है कि फर्जी टोकन के माध्यम से केन नदी की रेत खुलेआम बेची जा रही है और प्रशासन मौन है, जबकि शासन को करोड़ों रुपए की राजस्व की हानि हो रही है।
समस्त क्षेत्रवासियों के माध्यम से एक ज्ञापन प्राप्त हुआ है, जिसमें ये आरोप लगाए गए हैं कि कुछ ठेकेदार द्वारा अवैध टोल टैक्स वसूली और अवैध नाका संचालित किए जा रहे हैं और जिसके संबंध में आपके द्वारा ज्ञापन प्राप्त हुआ है, इसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
ज्ञापन दिया है कि एक गुंडा टैक्स यहाँ पे वसूला जा रहा है टोकन के द्वारा और पच्चीस सौ रुपये का टोकन काटते हैं और प्रधानमंत्री आवास के लिए रेत नहीं मिल पा रही, एक एक तोला के लिए रेत के लिए मोहताज है और एक बाहरी ठेकेदार है कोई मल्होत्रा करके, वो पच्चीस रुपए का टोकन काट कर और फर्जी टोकन है, वो भी फर्जी टोकन, ना तो कोई रॉयल्टी है ना कुछ है, टोकन देकर तब ट्रैक्टर निकलते हैं। अगर टोकन नहीं है तो ट्रैक्टर को पुलिस के द्वारा पकड़ाकर थाने में रख दिया जाता है।
समस्त।